YouTube के इन दो सालों में मैंने बहुत सारे students देखें कुछ ऐसे students भी देखें जिन्होंने सीटेट को एक इवारे में पास कर लिया कुछ ऐसे students भी देखें जिन्होंने दो और तीन बार attempt किया जो उन्हें how to की वीडियो में बताया जाता है हर किसी के दोरा including me उन्होंने वो सब कुछ किया, लेकिन उनसे सीटेट क्लियर नहीं हुआ, क्योंकि आप कितना कुछ भी देख लीजिए, अगर आप पांच चीजों को फोलो नहीं करते हैं, पांच ऐसे बेसिक चीजें जो पता आप लोगों को भी होगा, लेकिन उन चीजों को कैसे अपलाई क करना है, ये काफी बच्चे पता करने में चूप जाते हैं, ये वीडियो देखना आप, मैं नहीं, आप खुद कमेंट करोगे नीचे कमेंट बोक्स में, कि सर ये जो बाते हमने अपलाई की, साथ दिनों के अंदर आप लोगों को अपने अंदर इंप्रूमेंट जो है जो समझ होगी, वो भी डिलप होगी, और उसको मैजर और कोई नहीं करेगा, आप खुद करेंगे, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखने के लिए, आप लोगों को बिलकुल समय निकालना होगा, इसमें हम क्या डिसकस करेंगे, मैं आपको बता देता हू आपकी जो शमता है, आप उससे कम रह जाते हैं, तो उसमें उपर वाले की गलती नहीं है, कि मैं इतना पढ़ लेता, मैंने वहां से नहीं पढ़ा, उसमें गलती आपकी है, क्योंकि आप इन पांच चीजों के बारे में अवेर ही नहीं थे, और ये पांच चीजें उन सभी स्टूडेंट्स ने अपलाई की हैं, जो सीटेट या और इंपोर्टेंट जो है अपना एक्जाम क्वालिफाई करते हैं, सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगा, जो सबसे बड़ी दिक्कत एक स्टूडेंट की रहती है, कि सर मैं अपना टाइम टेबल कैसे बनाओ, क कोई मुझे कहता है ये करो, कोई मुझे कहता है वो करो, मैं किसके उपर ट्रस्ट करूँ, मैं बताऊंगा आपको कहां से कोशन आएंगे और किसके उपर आपको ट्रस्ट करना है, तीसरी चीज जिसके उपर मैं ये बात करूँगा, जो आपकी स्पीड है एक्जामीनेशन म वो कैसे improve होगी किस तरीके से आप अपनी speed भी बढ़ाएंगे और ठीक answer देने का chance जो होगा आपका वो भी बढ़ेगा speed बढ़ाने का नाम लेते ही आप ये सोचते हैं कि आखबंद की गोले भर दिये कई लोग बोलेंगे गोले भरते रहो speed नहीं बढ़ती है speed बढ़ती है आपके confidence से आपकी knowledge से knowledge में gain होगा तभी speed बढ़ेगी ये जो जूठी मूठी दिल को तसली देने वाली बाते होंगी वो नहीं करूँगा आज मैं कडवी बाते करूँगा सच्ची बाते करूँगा जैसे कि आपको बताया जाता है कि आप लोगों को आसान चीजें जो लगती हैं वो इतनी आसान नहीं होती मुश्किल चीजें एक बार करना होती हैं आप उन्हें कर लेते हैं लेकिन आसान चीजें बार बार करनी होती हैं और सफलता उसी से मिलती है अगला जो हम point discuss करेंगे वो करेंगे कि आपको coaching join करने चाहिए या नहीं करने चाहिए coaching center के इस word को काफी मरोड तरूड के आपके सामने परस्तुत किया जाता है लेकिन coaching center का use क्या है और coaching center को कैसे use करें या ना करें उसके बारे में बात करूँगा मैं आपसे उसके बाद last मैं बताऊंगा कि आपको कैसे ये पका हो जाएगा कि आपने जो ये पांच चीजें मैंने आपको बताई है उससे फायदा हो रहा है उसको measure करने का तरीका भी बताऊंगा आप खुद नीचे 7 दिन के बाद ये challenge लेना और 7 दिन के बाद नीचे comment करना कितनी speed आपकी बड़ी है मैं जानना चाहूंगा क्योंकि ये video सिर्फ ऐसी video नहीं होगी कि आप इसको 2 दिन के बाद भूल जाए सारी वही गिसी पीटी बाते इसमें आपको सारे वैसे तरीके बताऊंगा उनको आप अपनाएंगे तो आपको पता लगेगा कि कितना time आप save कर पा रहे हैं और आप लोगों का जो answer देने की speed है वो कितनी ठीक है और एक power tip जो हमेशा वीडियो के last में आप लोगों के लिए कारगर होगा लेकिन वो power tip तभी काम करेगा जब आप लोगों के इन 5 चीज़ों का पता हो तो जल्दी से time निकाल ये इस वीडियो के लिए और शुरू से लेकर last तक देखना और जब आपके दिल में ये आए कि thank you so much sir तो नीचे एक प्यारासा comment देने के साथ like बटन और share भी दबना चाहिए सबसे पहले बात करते हैं time table क्या होने चाहिए आपकी जब भी seatate का नाम आपके सामने आता है time table हम बनाएंगे सबसे पहले आप decide करते हैं कि हम एक must time table बनाएंगे daily उसको follow करेंगे लेकिन आपको idea ये नहीं होता कि आपको time table में कितना time किस चीज़ को देना है time table बनती है आप लोगों की कमजोरियों और आप लोगों के strong points के उपर सबसे अच्छी proven technique ये है कि जब भी आप अपना time table बनाएं ये देखें एक्जाम में आपके question कितने subjects के आते हैं seatate का उधारन लेते हैं पांच subject आते हैं उन पांच subject में से जो subject आपके सबसे कमजोर हैं उनको daily आपको एगंटा देना पड़ेगा और कितने दिन देना पड़ेगा कम से कम एक महीने से दो महीने के बीच में हो ही नहीं सकता अगर आप ये सोचने हैं कि आपका कोई भी चीज स्ट्रोंग नहीं है और आप वैसे ही seatate को clear कर लेंगे हो ही नहीं पाएगा दो महीने आपको invest देने पड़ेंगे invest करने पड़ेंगे देखिए हर एक चीज को result देने में time लगता है आप लोगों को एक से दो महीना उन पांच subject में से ऐसे दो subject को देना पड़ेगा जिसमें आप कमजोर है कितना एक एक गंटा बाकी के चार जो आपके subject है आप उनको 20-20 minute बाकी के जो तीन रह जाएंगे न उनको 20-20 minute और आदा गंटा भी दे सकते हैं आपकी capacity के अनुसार लेकिन ये जो आपके दो subject होंगे इनको आप जो है अपनी time table में जरूर जंगय देंगे और time table के दो rule होते हैं क्या होते हैं? दो rule होते हैं पहला rule होता है कि आपको daily आप लोगों को अपनी time table जो है पूरी करनी पड़ेगी जो आपने सोचा है वो daily पढ़ना पढ़ेगा जिन में कमजोरी है वो दो subject पढ़ने पढ़ेंगे ये पहला rule है दूसरा rule ये है कि किसी दिन आप ये सोचो कि मैं ये दो subject नहीं पढ़ सकता और मैं daily नहीं कर पाऊंगा मुझे थोड़ा सा rest चाहिए तो इस खयाल को अपने दिमाग से निकाल देना ये आपको ध्यान रखना है दो महीने की तयारी में आप लोगों के mind में एक ही चीज होनी चीजिए जिस चीज में मैं कमजोर हूँ छोड़ दो वटसेफ एगरा इन सी जो को और उन चीजों को बिल्कुल आप टाइम दे जिन दो सब्जेक्ट में आप कमजोर है ये पहली बात मैंने आप से जो है डिसकस की कि टाइम टेबल में किन को इंक्रूड करें और किस ही साब से टाइम टेबल बनाए दो एक के गंटा देना सीटेट क्लियर करने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप सबसे पहले प्रीवियस येर कोश्चन पेपर को इकठा करो जितने हैं उतने अब उन से आप कैसे सलेबस का पता करेंगे मैं आपको बताऊंगा कैसे उन चीजों को निकालेंगे जो आपको मेनली पढ़नी है उसके अलावा उनको फिनिश करने के बाद आप दूसरी चीजों को टच करें पिछले चार या पांच सीटेट उठाओ हर सब्जेक्ट में यानि कि मान लिजी आपको ये पता करना है कि सीडीपी में क्या इंपोर्टेंट चीज़ है ये देखो कि ये 30 कोश्चन कौन से शित्र में से आए हुए है कौन से पार्ट में से आए हुए है आप लोगों को अगर आप 5 कोश्चन पेपर को भी मैच करेंगे आदा गंटा लगेगा ज्यादा टाइम ने लगेगा इसमें लोग आदा गंटा बचाने के इससे भी ज़्यादा काम की बात होंगी उन पांच प्रीवियस येर कोश्चन पेपर में ये देखो कि कॉमन कोश्चन कहां कहां से आई हुई है वो कोश्चन नहीं रटने हैं जैसे कि समावेशी सिक्षा से मान लो पांच ओ बार एक्जाम में आया है आप लोग बिलकुल मार नहीं खाओगे और ऐसा तरीका ज़्यादा तर आप उन टोपिक्स में लगाओ जिन में आप थोड़े से कमजोर हैं ताकि आप लोगों के पास कुछ तो ऐसे टोपिकों जो आप करके जाएं और वही एक्जाम में आएं तो ये तरीका होता है किसी भी सब्जेक्ट के क्या चीजें आएंगी क्या नहीं आएंगी उनका अंदाजा लगाने का तो दो चीजों के बाले में बात कर चुके हैं कि टाइम टेबल कैसे आप उसमें डिसाइड करेंगी कौन से सब्जेक्ट का कौन सा टाइम हो गलत नहीं है, coaching center में अगर आप जा सकते हैं, बिल्कुल जाईये लेकिन ये कहना कि coaching center में आप ना जाये और ना पढ़ें, फिर भी clear कर लोगे नहीं हो सकता, पढ़ना आप को इपढ़ेगा, तो coaching center में आप जा पाते हैं, तो well and good, अगर नहीं जा पाते हैं फिर भी आप clear कर सकते हैं आप coaching center में और जो आपका online coaching होते हैं उसमें फर्क इतना ही होता है कि आप अपने teacher से खुल कर question by face पूछ सकते हैं ये benefit होता है उसका तो जो ये सोच रहे हैं कि मैं coaching center में मैंने admission ले लिया तो अब पका है तो बिना पड़े coaching center वालों का भी नहीं होता बिना पड़े online वालों का भी नहीं होता तो इस मित को दिमाग से निकाल दीजिए ये person to person depend करता है कि उसकी तयारी कितनी है और उसे coaching में जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए तो आप खुद इस बात को decide करेंगे दूसरों के बैकावे में ना आए हर एक चीज अच्छी होती है तो बिल्कुल criticize आपको नहीं करना है offline coaching को उसके बाद जो fourth point है उसको समझने के लिए आप लोगों को थोड़ा सा द discuss करता है आपकी speed के बारे में आप अगर student से पूछेंगे जिनका clear नहीं होता वो आपको एक चीज clear बताएंगे कि सर मेरी speed थोड़ी सी कम है मान लीजिए mathematics किसी का कमजोर है तो mathematics में इतना time लगा दिया जो चीज़ें आती थी उसको attempt नहीं किया या आधे दिमाग से attempt किया क् अब आप लोगों की speed जो है उसको आप कैसे measure करेंगे कैसे बढ़ाएंगे उसको भी मैं आप लोगों से discuss कर लेता हूँ देखिए सबसे पहला तरीका होता है कि आप अंदादुन जो है गोले नहीं बरेंगे आप timer लगाएंगे और daily question attempt करना start करेंगे अब कई बच्चे ऐसे होंगे जो पहले दिन ही 1500 minute का timer लगा लेंगे और सोचेंगे कि आज तुमें 1500 minute जो है पूरी करके उठूँगा फिर एक महीना नहीं बढ़ेंगे और ना एक महीना timer लगाएंगे जितनी आपकी हैसियत है उसके इसाब से मान लीजे आपने ये सोचा कि मैं 20 question करूंगी तो एक question के लिए 1 minute मिलता है speed आपकी increase होगी तो सबसे पहला तरीका जो speed increase करने का है वो ये है कि आपको questions attempt करने पड़ेंगे ठीक है जो कि आपके mock test के हो सकते हैं और mock test में कौन से question attempt करोगे जैसा मैंने बताया 5 previous question पर उठा के देखो जिन subject में से आ रहे हैं उन subject के question लगा डालो ऐसे ही आपके number आएंगे और आप मुझे thanks बोलोगे sir कि ये पहली video हमने ऐसी देखिए जिसमें पूरे YouTube पर कोई बकवास नहीं और सारी अच्छी बात की गई है बाकी मैंने नहीं देखिए और भी videos हों जिनमें मुझसे भी अच्छी बात की गई है तो बहुत अच्छी बा perform करें और समय भी अपना बचा लें तो इसके लिए आपको calculation तेज करनी पड़ेगी खास करके mathematics में क्योंकि mathematics ही एक ऐसा subject है जो आप लोगों का time consume कर लेता है और दूसरा English ऐसा होता है लेकिन mathematics की आप अपनी calculation तेज कीजिए उससे क्या होगा आप देखेंगे कि आपके पास बहुत सारा time extra बचेगा तो calculation आप अपनी तेज कीजिएगा उसके बाद आपको अपना stress level down लाना पड़ेगा speed कम होने का सबसे मुख्य कारण क्या होता है कि आपके जो stress level हो जाता है वो बढ़ जाता है बिल्कुल फ्रेंक को क्या आपसे बात कर रहा हूँ आप exam में गए बिल्कुल ठीक रहते हैं nervousness जो होती है आपकी control में रहते है लेकिन जैसी आप examination की seat पर बैठ गए nervousness हाई हो जाती है और हज तो तब हो जाती है जब आप लोगों को एक page पर दो या तीन question ऐसे दिख जाए जो आपको आते नहीं हो फिर आप क्या करते है पैनिक करने लग जाते है फिर पैनिक जैसे ही आप कर गए तो दुख मनाने लग जाते है और उसी में 4-5 मिनिट निकल जाते हैं आपके सबसे पहले आप लोगों को पैनिक नहीं होना अब मुझसे कई student पूछते हैं कि सर पैनिक कैसे नहीं हो कोई idea नहीं है कोई motivation नहीं है motivation दो दिन चलेगी भूल जाओगे इस वीडियो में motivate तो कर दूँगा मैं अभी आप सोचेगे कि नहीं नर्वस नहीं हो करोगे timer लगा कर question attempt करोगे जितना जादा invest करोगे अपनी पढ़ाई में time उतना ही जादा आपका stress level नीचे आएगा देखिए खोखली चीज़ें ही डरती हैं अगर आपकी तयारी है जो चीज़ एक्जाम में आएगी उसके बारे में आपको अंदाजा है आप wait करोगे कि एक question timer लगा के हो सके कर लो जहाँ पर भी app आपको मिलती है जैसे back to school app वहाँ पर mock test दीजे time के अंदर दूसरा मैंने आपको बताया था कि आप अपना stress level नीचे करें और stress level वो नीचे कब होगा एक्जाम में जब आप तयारी करेंगे तो obviously आपकी speed भी increase भी मिलेगी इससे अब प चीज़ बताता हूँ जो सफल student होते हैं ना कभी भी उनसे आप ये पूछेंगे कि जब आपने तयारी की थी तो अपना समान दिखा मुझे तो वो आपको अपने handwritten notes से जरूर दिखाएगा ऐसा होई नहीं सकता कोई student आपको ये बोले कि मैंने ये exam clear किया या मेरी तयारी इ कौन-कौन सी चीज़ राइड डाउन करें और कैसे लिखें ज़्यादा देखें लिखना आपको पड़ेगा अगर आप लिखते नहीं हैं और आप एक student है तो यकीन मानिए बहुत बड़े भहम में हैं आप आप बोलेंगे सर मैं तो पास कर लेता हूँ बिना लिखे जिसें लिखने लग जाओगे न अपने आपको कोस होगे कि मेरी potential इतनी ज़्यादा थी लेकिन मैंने कब उसको use नहीं किया तो मेरी बात मानों लिखना जरूर है अब लिखना क्या क्या मैं आपको बताता हूँ एक चीज़ को बार बार नहीं लिखना आपको लिखने की भी पहली चीज होती है आपको अपना daily target लिखना पड़ेगा daily target क्या होगा मैं बापको बता देता हूँ daily target होगा कि एक घंटा आप किन चीज़ों को देंगे जैसा हमने पहले point में आपसे discuss किया था कि जिन दो subject में कमजोर हो उनको एक ए घंटा दो note down करो आदमी सबसे पहले जो है अचीव करेंगे तो आप चीजों को लिखे 5 मिनट उठकर पहले और उसके इसाब से अपनी तयारी करें उसके बाद दूसरा ये है कि जब आप अपने daily goals को अचीव कर लेंगे उसके बाद आप जो notes बनाना चालू करें वो notes आप कहां से बनाएं देखे जैसा मैंने का जाता previous year से आपको hint भी मिल जाएगा कि क्या क्या चीज़े आती हैं उन चीजों को आप धूड़ना start कीजिए अच्छे अच्छे article आपको मिलेंगे articles से लीजिए आप चीज article के अलावा कहीं से आप वीडियो देख रहे हैं और आपको लगता है कि आपके बहुत अच्छी वीडियो हरी है आपके syllabus में है और बिल्कुल current ऐसी चीज़े की आपके exams में पूछी जाती है तो वहां से notes बनाएं वीडियो मिले आप लोगों को अलग जो blog मिले online material मिले या offline भी आप किसी से पढ़ते हों तो हमेशा आप note बना कर चलिए क्योंकि वह note C क्या करेंगे वह note C आप लोगों को last में मदद करेंगे देखें पढ़ने को तो book भी पढ़ सकते हैं लेकि last time पर जब आपको एक नजर मारने पढ़ेगी तो आपको 1.500 नहीं पलटने पढ़ेंग आपकी जो वह एक अच्छी जो आपने notes बनाई होंगे उनको ही आपको एक बार go through करना पड़ेगा और उसके बाद आपकी improvement को ज़रूर track करें क्योंकि जब तक आप track नहीं करेंगे किसी भी चीज़ को तो कोई फाइदा ही नहीं है किसी भी चीज़ को करना आपने मान लीज कि मैंने आज कितना track किया कितना lose किया वजन मैंने ऐसे ही तयारी करते वक्त होता है डेली पड़ें जो मैंने पांच चीज़ें आपको बताई उन पांच चीज़ों को एक अफ़ते तक जो है डेली ट्राई करें फिर उसके बाद आप नीचे comment करना कि आपको कितना फायदा ह क्या क्या पांच चीज़े करें सबसे पहले दो सब्जेक्ट को एक गंटा दो बाकी को आदा आदा गंटा उसके बाद आप क्या करें प्रीविएस यर पांच साल के उठा इंपोर्टेंट टोपिक निकाल दो हर सब्जेक्ट के coaching center जाते हो नहीं जाते हो कोई पंगा नहीं है clear कर दिया मैंने उसके बाद अपनी speed को measure करो और speed कम है तो improve कैसे करोगे उसका तरीका भी साथ बताया था question करो timer लगा के calculation तेज करो उसके बाद stress level नीचे लाओ वो आएगा जब आप उपर के सारे काम करेंगे तो यहां तक मामला clear हो जाएगा उसके बाद daily आप अपने target लिखें जो चीज़े आपको पढ़नी है उनको tick mark लगाते जाएं और 7 दिन के बाद आप ये देखें कि जिस test series को जिस परकार के questions को आप पहले दिन जितने time में कर पा रहे थे पहली चीज आप ये पहले दिन अगर करने लगो ना तो पहले दिन दो चीजों का हिसाब रखना पहली चीज का हिसाब रखना कि आपने मान लिजे 50 questions किए CDP के और आप उन्हीं को ये गंटा दे रहे है CDP क तो आप ये देखेंगे कि आपने एक गंटे के अंदर कितने question किया और उसमें से कितने question ठीक थे साथ दिन लगातार ये formula आप यूज करना उसके बाद साथ में आठ में दिन आप दुबारा से उस तरीके के 50 question को जो है टैंप करके देखना बहुत समय कम लगेगा और आप ल साथ दिन के बाद दुबारा नीचे speed लिखना अपनी और एक thank you ज़रूर बोलना जिसको इस वीडियो से फायदा हो अभी भी सुनने के बाद motivate हुए हो चीजे समझ में आई हो तो नीचे like का बटन होगा उसको दबा के नीचे comment करना और साथ दिन के बाद जब आप लोग फैला दो कि कैसे seat at में इन साथ चीजों को आप अगर याद रखेंगे तो आप सफलता पा सकते हैं पांच चीज जो आपको बताई थी और दो चीज क्या पढ़ते ज़रूर रहना है हमीशा और कभी give up नहीं करना है तो ये चीज़ें आप लोगों की help करेंगी अगली वीड पर है जरूर रिपलाई करूंगा और फैला दो इसको आग की तरह है वाटसेप पर फेस्बुक पर और जो भी networking site आप यूज करते हैं Instagram site तेंक यू